हे दोस्तों, welcome back, तो आज के से उड़े हम पूरा डिटेल में समझेंगे reciprocal ranging क्या होती है, उसकी क्या procedure होती है उसे हम पूरा डिटेल में समझेंगे इस वीडियो में और वीडियो के end में में आपको कुछ visuals प्रोवाइड करूँगा कुछ animated वीडियो प्रोवाइड करूँगा, जिससे कि आपको reciprocal ranging एकदम अच्छे से clear हो जाएगी, क्योंकि यह most important topic होता है ranging का type का तो reciprocal ranging को भी हम अच्छे से समझ लेते तो reciprocal ranging हम कब use करेंगे, पहले यह समझ लेते तो reciprocal ranging है, वो कि हमारे indirect ranging का एक type होता है उसकी एक method होती है, तो इस method का use हम कब करते है जब हमारे कोई दो end station clearly visible नहीं होंगे उनकी बीच में कोई obstruction आ जाएगे, जैसे कि heel तो इस type का जो obstacle आएगा, उसकी वैसे क्या होगा जो हमारे ranging है, यह station हमें clearly visible नहीं होंगे जब हमारे station हमें clearly visible नहीं होंगे तो उनकी बीच में intermediate point कैसे provide करेंगे जो कि उसके align होंगे, तो उसे हम कैसे align करेंगे उसकी क्या procedure होती है, उसे हम अच्छे से समझ लेते है और मैं end में आपको एक animated video भी provide करूँगा जिसे कि आपको यह अच्छे से समझ में आ जाएगा तो इसकी procedure को समझने के लिए हम क्या बान लेते है एक हमारा ही हीली portion कुछ H type का है जो कि आपको इस image में देखने मिल रहा है यहाँ पर जो हमारा end station है, वो कौन से हमारा station A और station B है अब हमें क्या करना है, इनको एक align करना है एक line में तो यह क्या है, उसका एक top view है यह नीचे वाला portion क्या आ गया, उसका एक top view आ गया तो उसे अब हम समझ लेते है मान लोग कि जो मारा station A और end है उसे हमने align किया हुआ यहाँ पर जो कि दिख रहा है इस sectional view में अब हमें क्या करते है, हम A से 1, A सब point decide करेंगे जो हमें A से visible हो, जैसे M1 आ गया और एक point हम कैसे decide करेंगे N1, जो कि हमें B point से visible हो अब हम क्या करेंगे M1 point से जो person N1 पे खड़ा है, उसे हम क्या करेंगे उसे हम कुछ इस type से assist करेंगे कि वो point B के line में आ जाए यानि वो B के align हो जाए अब जैसे हो point B के align में होगा तो उस point को हम क्या नाम दे देंगे N2 नाम दे देंगे, जो क्या होगा इसकी एक सीधी line में होगा यानि M1, N2 और B अब एक सीधी line में आ गए अब जो N2 पे जो person खड़ा है वो M1 वाले person को बोलेगा कि वो इस type से move करे कि वो A1 के line में आ जाए अब वो M1 के line में आ जाएगा तो उस point को नाम क्या दे देंगे हम M2 नाम दे देंगे अब सेम M2 point पे जो person खड़ा है वो N2 person को assist करेगा उसे बोलेगा move होने का इस type से कि वो B binary line के एकदम align आ जाए अब जो नया point आएगा उस point को हम क्या नाम देंगे N3 अब N3 से जो person होगा वो M2 वाले person को क्या बोलेगा M2 वाले person को move करने का बोलेगा ऐसा move करने का बोलेगा कि वो A और N2 के बीच में align हो जाए अब उस point को नाम क्या देंगे हम M3 नाम देंगे अब M3 पे जो person खड़ा है वो N2 point वाले person को बोलेगा कि वो कुछ इस type से move हो कि वो N3 point पे आ जाए जो N3 point होगा वो किस के बीच में होगा M3, N3 और B A की align में आ जाएंगे अब N3 point पे जो person होगा वो क्या बोलेगा M3 वाले person को कि वो कुछ इस type से move करे कि वो एकदम A और N3 के एकदम align आ जाए तो ये process हम जब तक continue करेंगे जब तक कि M और N point हमें मिलने जाता जो किस के align होगा A और B point के align होगा तब तक हमें ये process continue करनी है यानि हमें क्या करना है जिसे एक point हो गया और एक point हो गया उन्हें कुछ हमें इस type से assist करना है कि वो एक दूसरे के align आते जाए और ये process हम जब तक continue करेंगे जब तक कि ये सभी point एक दूसरे के align नहीं आ जाते इस type से हमारी जैसे हमारी सारे point एक दूसरे के align हो जाएंगे establish हो जाएंगे तो क्या हो जाएगी हमारी process complete हो जाएगी इसी process को हमें repeat करते जानना है और then जैसे हमें station मिल जाएगे फिर यहां से यहां तक कि हम क्या कर लेंगे distance measurement कर लेंगे फिर यहां से यहां तक कि distance measurement कर लेंगे फिर यहां से यहां तक कि distance measurement कर लेंगे तो यहाँ पे हमें के मिल जाएगी इन सभी points की directly distance हमें मिल जाएगी और यहाँ पे जो हम distance measurement करेंगे वो भी हमारी क्या होगी indirect method होगी interpolation method का हम use करेंगे क्योंकि जो हमारा survey area यह survey land है वो क्या हमारा hilly portion है तो वहाँ पे हमें क्या मिलना चाहिए एक कुरे direction एक कुरे distance मिलने चाहिए इसलिए वहाँ पे हम क्या करेंगे कुछ अलग method का use करेंगे और हमें जो measurement मिलेगा वो भी हमें indirect मिलेगा इसलिए जो हमारी ranging आ गई ओ किसकी category में आ गई indirect ranging की category में आ गई और इसको reciprocal इसलिए बोल रहे है क्योंकि यहाँ पे क्या करना हमें बार बाप points को move out करते जाना है एक दूसरे के align करते हुए जब तक कि सारे points एक दूसरे के align नहां हो जाए तो इस type की method होती है जो की समझने के लिए भोज़ादा easy लेकिन भोज़ादा important method है तो इस बहुत important method होती है reciprocal ranging आप इस related एक animated वीडियो आपको देखने मिल रहा होगा एफ जय दूसरे के लिएषण गया झाला हो झाल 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 तो आज के इस वीडियों में बस इतना ही आयोब आपको reciprocal ranging method अच्छे से समझ में आ गई होगी इसका procedure क्या है वो सभी आपको detail में समझ में आ गया होगा तो अगर यह वीडियों आपको समझ में आया है और वीडियों आपके लिए help बोले तो वीडियों को जो लाइक करना साथ ही इस वीडियों को अपने दोस्तों के साथ जरू शेयर करना जिससे उन तक भी इस related information पोस्स सके और इसकी अलावा अगर आप हमारी चैनल पर नहीं तो चैनल को भी जरू सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का गन प्रेस कर देना जिससे कि आपको आने वाली वीडियों की notification मिल सके तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में किसी नेट ओपिक के साथ जब तक आप सभी अपना ध्यान रखना थेंक्यू सो मच